Hello students, welcome to my channel home science exam master. अपने 2000 प्रश्नों की श्रृंखला में आगे बढ़ते हुए आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। चलिए, आज का हमारा पहला प्रश्न है, छः महीने से दो वर्ष के बीच के बच्चों के अस्थायी दांतों की संख्या होती है। छः महीने से दो वर्ष के तक के जो बच्चे होते हैं उनमें अस्थायी दांतों की संख्या कितनी होती है? बीस होती है, बत्तीस होती है, दस होती है या अट्ठाईस होती है? तो अट्ठाईस भी नहीं, दस भी नहीं, बत्तीस भी नहीं, ऑप्शन नंबर ए जो है वह हमारा करेक्ट होता है, क्योंकि जो हमारे अस्थायी दांतों की संख्या है वो होती है वह कितनी, बीस होती है। इन्हें दूध के दांत अथवा द्विदंती दांत भी कहा जाता है। अगर द्विदंती दांत अगर पूछा जाए तो वह कौन सा दूध का दांत है। छह वर्ष तक ये दांत टूट जाते हैं। मानव में अस्थायी दांतों की संख्या जो हमारे, ये तो हमारे अस्थायी दांत हो गए, और आ, आपके स्थायी दांतों की संख्या क्या है, वह बत्तीस होती है। ठीक है, तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर ए जो है, जो कि क्या अस्थायी दांतों की संख्या कितनी होती है, बीस होती है। नेक्स्ट है हमारा सबसे बड़ी ग्रंथि जिसका भार एक दशमलव पाँच किलोग्राम तथा कोमल लाल होता है, रंग कोमल लाल होता है, जो आमाशय के ऊपरी भाग में दाईं तरफ उदर पट के नीचे रहता है, वह क्या कहलाता है। ठीक है, यहाँ से ही आपको क्लियर हो जाना चाहिए कि शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है, अग्नाशय, यकृत, पित्ताशय, कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर क्या होता है, यकृत। आपका ऑप्शन नंबर ए जो है वह, सॉरी ऑप्शन नंबर बी जो है वह करेक्ट हो जाता है कि एक दशमलव पाँच किलोग्राम, इसका भार भी आपको पता चल गया, कोमल लाल होता है जो आमाशय के ऊपरी भाग में दाईं तरफ उदर के पट के नीचे होता है, वह क्या कहलाता है, यकृत कहलाता है। यकृत में क्या पित्त का निर्माण होता है तथा जो इसका स्टोर भंडारण कहाँ होता है, पित्ताशय में होता है। अग्नाशय से क्या होता है हम सभी जानते हैं, क्या इंसुलिन हार्मोन का स्रावण होता है। और शरीर की सबसे बड़ी मिश्रित ग्रंथि अगर पूछता है तो उत्तर अग्नाशय होता है। यकृत द्वारा ही पित्त स्रावित होता है। यह पित्त आंत में उपस्थित एंजाइम की क्रिया को तीव्र करता है। यकृत प्रोटीन के उपापचय में सक्रिय रूप से भाग लेता है। ठीक है, तो अगला क्वेश्चन के नेक्स्ट हमारा जो है प्रश्न है, एंजाइम जो पके स्टार्च को माल्टोज में बदलता है वह लार में रहता है, वो क्या होता है? लार की बात कर रहा है, पेप्सिन होता है, टायलिन होता है, रेनिन होता है या लाइपेज होता है। तो हम सभी जानते हैं कि जो मुंह में हमारे जो एंजाइम रहता है जो कि स्टार्च को माल्टोज में बदलता है वह क्या है, टायलिन है। ऑप्शन नंबर टू जो है वह करेक्ट हो जाता है। या भोजन में उपस्थित स्टार्च को माल्टेज शर्करा में अपघटित कर देता है, फिर माल्टेज नामक एंजाइम माल्टोज शर्करा को ग्लूकोज में परिवर्तित कर देता है। ठीक, तो यहाँ पर हमारा जो करेक्ट आंसर होता है ऑप्शन नंबर टू टायलिन होता है। नेक्स्ट है हमारा श्वसन तंत्र में निम्नलिखित में से कौन गलत है? श्वसन तंत्र के भाग में से कौन सा गलत है? नाक, ग्रसनी, कंठ, श्वास नली, श्वसनी, फेफड़े, उपरोक्त सभी या इसमें से कोई नहीं। तो श्वसन तंत्र में जो इसमें कौन सा गलत है?
श्वसन तंत्र के अंग में इसमें कौन सा गलत है? इसमें जो हमारा श्वसन तंत्र में नाक है, हमारे फेफड़े हैं, यह सब सक्रिय रूप से भाग लेते हैं। लेकिन अगर ये पूछ रहा है क्योंकि यहाँ से ग्रसनी कंठ ये जो है, ठीक, यहाँ पर ये गलत हो जाता है और श्वास नली और श्वसनी फेफड़े यहाँ पर ये गलत हो जाता है। तो श्वसन तंत्र में निम्नलिखित में से कौन सा गलत है? तो यहाँ पर जो इसका करेक्ट आंसर होता है ऑप्शन नंबर तीन होता है, ठीक है। मनुष्य में श्वसन तंत्र का सबसे महत्वपूर्ण अंग क्या है? फेफड़ा या फुफ्फुस होता है। श्वसन तंत्र के अंतर्गत शामिल अंग नासा मार्ग है, आपका ग्रसनी है, ट्रैकिया है, ब्रोकाई है, ब्रोकियोल्स तथा फेफड़े हैं। फेफड़े में ऑक्सीजन तथा कार्बन डाइऑक्साइड गैसों का विनिमय होता है, उनके दाबों के अंतर के कारण होता है। तो यहाँ पर यह सही हो जाए, यह आपका ऑप्शन नंबर थ्री जो है वह करेक्ट हो जाता है। नेक्स्ट है हमारा श्वसन की क्रिया एक मिनट में होती है, बहत्तर बार, अट्ठारह बार, पचास बार या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है कि श्वसन की क्रिया एक मिनट में सोलह से अट्ठारह बार के बीच में होती है। ऑप्शन में अट्ठारह बार दिया हुआ है तो ऑप्शन नंबर टू जो है वह करेक्ट हो जाता है। कभी-कभी आपको पंद्रह से अट्ठारह बार भी देखने को मिलेगा। इसमें क्या होता है, एक मिनट में जितनी बार हम सांस अंदर लेते हैं और बाहर निकालते हैं वही प्रक्रिया पूरी ये जो क्रिया होती है वो क्या कहलाती है, श्वसन कहलाती है। सांस, जो सांस लेने की क्रिया है उच्छ्वास, और निकालने, जब सांस हम बाहर निकालते हैं तो उसको निश्वसन कहते हैं। उच्छ्वास और निश्वसन ये दोनों क्रियाएँ हैं जिसको पूरा होने में एक मिनट में पंद्रह से अट्ठारह बार में यह पूरी होती हैं। तो इसके साथ हमारा ऑप्शन नंबर टू जो है वह करेक्ट हो जाता है। जब किसी कारण फेफड़ों तक ऑक्सीजन नहीं पहुंच पाती तथा ऊतक को ऑक्सीजन नहीं मिल पाती तो उस स्थिति को क्या कहते हैं? एस्फिक्सिया, लकवा, बेरी बेरी, अनीमिया। तो ये तो बिल्कुल नहीं होगा, इसमें से आपका जो है ना ना अनीमिया होगा ना बेरी बेरी होगा। एलिमिनेशन मेथड का भी आप प्रयोग करेंगे तभी आप इस प्रश्न का उत्तर पा जाएंगे। कोई ज़रूरी नहीं है कि जितने प्रश्न पूछे जाएं उसके उत्तर आपको आते ही हों। तो यहाँ पर जो ये करेक्ट आंसर है ये दोनों तो हमें पक्का पता चल गया। और फेफड़ों के ऑक्सीजन नहीं पहुंच पाती तथा ऊतक को ऑक्सीजन नहीं मिल पाती, तो ये लक लकवा भी नहीं है स्थिति है। ऑप्शन नंबर वन जो है एस्फिक्सिया जो है वह करेक्ट हो जाता है। जब किसी कारण से फेफड़ों तक ऑक्सीजन नहीं पहुंचती तथा ऊतक को ऑक्सीजन नहीं मिल पाती उस स्थिति को एस्फिक्सिया या दम घुटना कहते हैं। एस्फिक्सिया क्या है? दम घुटना है, ठीक है, कहते हैं। इस स्थिति में मनुष्य को अतिरिक्त या कृत्रिम तरह से ऑक्सीजन की व्यवस्था करके अंगों को पुनः कार्य करने योग्य बनाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए जो है एस्फिक्सिया आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाता है। नेक्स्ट है हमारा microwave oven, cooker, vacuum cleaner कार्य सरलीकरण के पुराने सामान है, नए क्रांतिकारी सामान है, गृहिणी को पीटने का सामान है, कुछ भी नहीं। तो यहाँ पर क्या है, नए क्रांतिकारी सामान है। ये सारे सामान क्या है, नए क्रांतिकारी सामान है, जिससे कि क्या हमारी ऊर्जा तथा समय दोनों की बचत होती है। और फिर इससे क्या होता है कि जब हमारा समय बचत होगा तो हम उस बचे हुए समय को किसी और चीज़ों पर व्यय कर पाएंगे। तो ऑप्शन नंबर टू हमारा यहाँ पर करेक्ट हो जाता है। नेक्स्ट है, गृह सज्जा के विभिन्न अंग कौन, एक मिनट, गृह सज्जा के विभिन्न अंग कौन नहीं है? कौन से ऐसी चीज़ें हैं जो गृह सज्जा के विभिन्न अंग नहीं है? इस प्रश्न को मैं लेना नहीं चाह रही थी, लेकिन आप इसको देख सकते हैं कि फर्श पर अल्पना बनाना बहुत इजी है। दीपावली या शादी में विवाह के समय झंडियाँ बनाना, घरों और कमरों में भेड़ बकरियाँ रखना या रंग बिरंगे कागज एवं फूल पत्तियों को से घर को सजाना। तो गृह सज्जा के ये भी अंग है, ये भी दीपावली में शादी विवाह के समय झंडियाँ बनाना ये भी सही है, रंग बिरंगे फूल कागजों, लेकिन घरों में भेड़ बकरियां रखना गृह सज्जा के अंग का अंग नहीं है। तो यहाँ पर जो ये आपका ऑप्शन नंबर थ्री है वह करेक्ट हो जाता है, या इसका अंग नहीं है। ये सब हम सभी जानते हैं, इसमें ऐसा कुछ कठिन नहीं है कि जो ना बताने लायक हो। सजावटी नमूने में रचनात्मक नमूने किस के किस भाग को सुंदर बनाया जाता है? जो सजावटी, जो आपके डेकोरेटिव आपके डिजाइन्स हैं उनमें जो और क्रिएटिव डिज़ाइन है वो दो तरह की रहती है, एक डेकोरेटिव रहती है, क्रिएटिव रहती है। ठीक है, डिज़ाइन है उसके किस भाग को सुंदर बनाया जाता है? निचले भाग को, भीतरी भाग को, ऊपर के भाग को या किसी भी भाग को नहीं। तो जो भी सजावटी नमूना या जिसमें भी हम क्रिएटिविटी दिखाते हैं वो कौन सा भाग होता है? वह हमेशा ऊपर का भाग होता है। इसका प्रयोग द्विभित्तीय, त्रिभित्तीय दोनों ही प्रकार की वस्तुओं में किया जाता है। ये कमरे की सजावट और रोचकता में वृद्धि करते हैं। जब भी हम कोई पैटर्न बनाते हैं, कुछ भी बनाते हैं, तो क्या होता है, उसका जो ऊपरी भाग होता है उसको हम सुंदर बनाते हैं क्योंकि वो हमें दिखाई देता है। वो ऐसा भी हो सकता है कि वो एकदम चिपटा हुआ हो दीवार से या फिर उभरा हुआ हो, लेकिन सामने ही भाग को हम सुंदर बनाते हैं। ऑप्शन नंबर थ्री हमारा करेक्ट हो जाता है। पर्यावरण के अजैविक घटक हैं। पर्यावरण के अजैविक घटक कौन से हैं? आसपास की वायु, जल, स्थल और ये सभी। तो जैविक और अजैविक दो प्रकार के घटक आपको देखने को मिलते हैं।
कि पर्यावरण के कौन-कौन से घटक हैं। तो यहाँ पर जो ये सभी जो हैं आपके आसपास की वायु अजैविक है, जल अजैविक है, स्थल अजैविक है, तो ये सभी करेक्ट हो जाता है। यहाँ पर अगर जैविक घटक की बात होती तो जंतु, वनस्पति, सूक्ष्म जीव, ये सारी चीज़ें क्या हो जाती, हमारे जैविक घटक के अंतर्गत आ जाते। तो यहाँ पर ये आपका जो आंसर होता है ये सभी ऑप्शन नंबर फोर जो है वह बिल्कुल करेक्ट होता है। नेक्स्ट है हमारा, वातावरण में कौन सी गैस मुक्त अवस्था में स्वपोषी के विकास के कारण हुई है? तो नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड, ऑक्सीजन या ओजोन। तो इसमें कौन सी गैस है मुक्त अवस्था में स्वपोषी के विकास के कारण हुई है? तो वह कौन सी गैस है? हमारी O2 oxygen है। ठीक, तो पृथ्वी में वायुमंडल में नाइट्रोजन 78 परसेंट के बाद ऑक्सीजन का ही प्रतिशत है, 21 परसेंट हमारे पास क्या है, ऑक्सीजन है। ठीक, नेक्स्ट है हमारा, ओजोन के स्तर किसके हानिकारक प्रभाव से हमारी रक्षा करते हैं? पराबैंगनी किरणों से, उक्त किरणों से, ऊष्मा से या ऊपर उपयुक्त सभी। तो हम सभी जानते हैं जो ओजोन का जो परत है, ओजोन की जो परत है वो क्या है कि ये जो है ये किससे, पराबैंगनी अल्ट्रावायलेट रेज से क्या करती है, हमारी रक्षा करती है। ओजोन परत वायुमंडल में लगभग 10 से 50 किलोमीटर जो हमारा समताप मंडल है उसमें क्या है, फैली हुई है। यह परत सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों से पृथ्वी की रक्षा करती है। पृथ्वी की सतह के नजदीक ओजन ओजोन एक प्रदूषक का कार्य करती है। इससे त्वचा कैंसर तथा त्वचा कैंसर और स्किन संबंधी रोगों का खतरा होता है। नेक्स्ट है हमारा, पृथ्वी पर जीवों की उत्पत्ति कितने वर्ष पूर्व हुई है? दो अरब वर्ष पूर्व, तीन अरब वर्ष पूर्व, चार अरब वर्ष पूर्व या पांच अरब वर्ष पूर्व। तो पृथ्वी पर जीवों की उत्पत्ति लगभग चार अरब वर्ष पूर्व पूर्व मानी जाती है। जीवी महाकल्प आर्कियोजोइक महाकल्प के अर्थात आज से तीन दशमलव आठ अरब वर्ष पूर्व आदि सागर में जीवन की उत्पत्ति हुई। सबसे पहले हुई थी। जीवी महाकल्प के रूप में पृथ्वी का इतिहास अभिहित किया जाता है। मतलब ये तो एक तथ्य है जिसको बताया गया है, लेकिन आप जानें कि पृथ्वी पर जीवों की उत्पत्ति लगभग चार अरब वर्ष पूर्व हुई है। नेक्स्ट है हमारा, प्लास्टिक किस प्रकार का अपशिष्ट है? जैव निम्नीकरण, जैव या निम्नीकरण, वायु प्रदूषक प्रदूषक या जल प्रदूषक। ठीक है, तो ये जो है जैव या निम्नीकरण, वे अपशिष्ट पदार्थ जिन्हें हानि रहित पदार्थों में नहीं तोड़ा जा सकता, वे अजैव निम्नीकरण अपशिष्ट कहलाते हैं। ठीक है, वो क्या कहलाते हैं? अजैव निम्नीकरण अपशिष्ट कहलाते हैं। यहाँ पर ऑप्शन नंबर टू जो है वह हमारा करेक्ट होता है, जैव निम्नीकरण और अजैव निम्नीकरण। ठीक है, तो यहाँ अजैव या निम्नीकरणीय ये जो है यह करेक्ट आंसर हो जाता है। ऑप्शन नंबर टू जो है वह करेक्ट हो जाता है। ये जीवाणु द्वारा अपघटित नहीं होते। ठीक है, इसमें क्या क्या है, प्लास्टिक है और डीडीटी है जो कि जीवाणुओं के द्वारा अपघटित नहीं होते, इसीलिए अजैव, इसको अजैव या निम्नीकरणीय कहा जाता है। इसको देख लीजिएगा, जैव या निम्नीकरणीय, अजैव या निम्नीकरणीय है। ठीक, इसको आप देख लें एक बार, मैं यहाँ पे बना देती हूँ, नहीं तो कंफ्यूजन होगा। ठीक, ये जो ऑप्शन दिया हुआ है यहाँ पर ये आ, आप बना लें तो ये अजैव या निम्नी निम्न निम्नीकरणीय हो जाएगा। तो यही आपका ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा, क्योंकि यह अजैविक होती है और जीवाणुओं द्वारा क्या अपघटित नहीं होती, जो कि त्यों बनी रहती है। उसके अंदर प्लास्टिक और डीडीटी भी इसके एग्जाम्पल हैं। नेक्स्ट है हमारा मछलियों के उस घटक का नाम बताइए जो बच्चों के मस्तिष्क के विकास में मदद करती है। ठीक है, तो वो क्या, कौन सा घटक है जो मस्तिष्क, बच्चों के मस्तिष्क के विकास में मदद करता है? Omega three fatty acid, omega four fatty acid, omega five fatty acid या फिर ओमेगा सिक्स फैटी एसिड। ठीक है, तो तेलियो मछली, ते, जो तेलिया मछली नहीं, ते, तैलीय मछली, मतलब जिसके मछली के तेल की बात कर रहे हैं कि उसमें कौन सा ऐसा घटक होता है। तो क्या ओमेगा थ्री जो फैटी एसिड होता है वो क्या है हमारा ओमेगा थ्री फैटी एसिड, उससे क्या होता है बच्चों के मस्तिष्क के विकास में मदद होती है। ऑप्शन नंबर वन यहाँ पर हमारा करेक्ट हो जाता है। नेक्स्ट है, नियम के अनुसार एक व्यक्ति को इसमें से कितने मूत्र विसर्जन के लिए पर्याप्त पानी पीना चाहिए, मतलब कितना पानी पीना चाहिए कि प्लेंटी, मतलब अगर बॉडी की आपकी प्लेंटी फुलफिल रहे, प्लेंटी ऑफ वाटर की भरपूर पानी पीना चाहिए, कितना पानी पीना चाहिए? तो 2200 से 2500 मिलीलीटर मूत्र प्रतिदिन, 1800 से 1000 मिलीलीटर मूत्र प्रतिदिन, 1200 से 1500 मिलीलीटर मूत्र प्रतिदिन या 4000 से 5500 मिली, मिलीलीटर मूत्र प्रतिदिन। तो यहाँ पर जो आंसर है वह करेक्ट हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर टू, 800 से 1000 मिलीलीटर मूत्र प्रतिदिन। ऑप्शन नंबर टू जो है यह हमारा करेक्ट हो जाता है। उस प्रोटीन का नाम बताइए जो सर्दी और फ्लू से लड़ने में मदद करती है, क्योंकि इसमें बीटा ग्लूकेन्स और इम्यूनोग्लोबिन शामिल होते हैं, प्रतिरक्षा प्रणाली का और शरीर के प्राकृतिक निर्विषीकरण प्रक्रिया में सहयोग करते हैं। वे प्रोटीन है, कैसीन प्रोटीन है, एल्बुमिन है या ग्लोबुलिन है। तो ये जो हमारा ऑप्शन नंबर फोर है, जो ग्लोबुलिन है, वह शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली का में मदद करती है, इसलिए आंख बंद करके ऑप्शन नंबर फोर पर हम टिक कर देंगे। निम्न में से कौन सी इकाई पानी के गंदलेपन को मापने के लिए प्रयुक्त नहीं की जाती? कौन सी ऐसी इकाई है जो पानी के गंदलेपन को मापने के लिए प्रयुक्त नहीं की जाती? N T U, J T U, F T U या ए टी यू। तो जो इसमें ए टी यू है यह पानी के गंदलेपन को मापने के लिए क्या की जाती है? इससे इससे क्या हम देखते हैं कि ये जो है ये है एरोबिक ट्रीटमेंट यूनिट, हाँ ठीक है, यह एरोबिक ट्रीटमेंट यूनिट है। यह देखती है कि पानी कितना गंदा है और इसको किस तरह से इसको ट्रीट करके साफ किया जाए, हाँ किस तरह से साफ किया जाए। सीवेज सिस्टम में भी इसका प्रयोग किया जाता है, ठीक। तो ये कौन सी एरोबिक ट्रीटमेंट यूनिट है। ये जो है कि जैसे ये है हमारा क्या है, नेफ्लोमेट्रिक टर्बिडिटी यूनिट, तो ये क्या है, पानी के गंदेपन को मापने के लिए प्रयुक्त की जाती है। इसी तरह से J D J T U भी है, एफ टी यू भी है, लेकिन जो ए टी यू है ये शुद्धि के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। इसलिए जो ऑप्शन, ऑप्शन नंबर फोर है जिसमें क्या है, एरोबिक ट्रीटमेंट यूनिट, इसमें ट्रीटमेंट किया जाता है वाटर का, लेकिन, लेकिन ये सब क्या है कि पानी के फ्लूइड में क्या गंदगी है उसको देखने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर फोर जो है वह हमारा करेक्ट हो जाता है। सब्जियों के रेशे छूने में लगते हैं, ठंडे लगते हैं, निर्जीव लगते हैं, चमकदार लगते हैं या गर्म लगते हैं। तो सब्जियों के रेशे छूने में कैसे लगते हैं, ठंडे लगते हैं। कभी सलाद वगैरह हम टच करते हैं, पालक टच करते हैं, कोई भी सब्जी अगर आप कट करिए तो वो गर्म नहीं होती, क्योंकि उसमें एडिक्वेट, उसमें पर्याप्त मात्रा में क्या पानी, वाटर उसमें रहता है पर्याप्त मात्रा में, और बहुत सारे विटामिन से भर, विटामिन और मिनरल से भरपूर होती हैं, ठीक है। तो उसके रेशे छूने में कैसे लगते हैं, ठंडे लगते हैं। आहार नियोजन महत्वपूर्ण है, किस लिए? आहार की पोषणात्मक पर्याप्तता के लिए, बजट नियोजन के लिए, समय के उपयोग के लिए, ऊर्जा बचाने के लिए। तो आहार मतलब कि आपका डाइट जो प्लानिंग है वह किस लिए महत्वपूर्ण है, वह आहार की पोषणात्मक पर्याप्तता के लिए आवश्यक होता है। ऑप्शन नंबर वन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। क्या यहाँ पर, क्या जैसे हमें फूड में, जैसे हमें खाना, अगर हमें सम, संतुलित आहार चाहिए तो हमें पता चाहिए कितनी मात्रा में हमें कार्बोहाइड्रेट, कितनी मात्रा में प्रोटीन, कितनी मात्रा में वसा, ये सारी जो अलग-अलग मात्रा है वो सब हमें मालूम होना चाहिए और उसी के हिसाब से अपनी मील प्लानिंग करते हैं कि जो भी हमारी मील है अगर किसी में, अगर किसी चीज़ को हम कम करते हैं तो उसको दूसरे में कवर करते हैं, या फिर रिपीटेशन ना होने पाए, जितनी हमारे शरीर को आवश्यकता है उतनी मात्रा में हमें पोषक तत्व प्राप्त हो। सब्ज-, सब्सिडाइज्ड प्रोसेसिंग इन खान पान प्रबंधों में की जा सकती है। फास्ट फूड यूनिट में, एयर कैटरिंग में, औद्योगिक कैफेटेरिया में या रेस्टोरेंट। तो सब्सिडाइज प्रोसेसिंग जो या प्रबंध जो है, मैं आपको बता दूं कि ये जो मेन्यू है और जो ये इन सारी चीज़ों के बारे में अलग अलग पूरा मेन्यू का मैंने अलग से वीडियो बना के रखा है, आप पीछे जाएँ तो आप देखेंगे बहुत सारे, जैसे वन डे वन चैप्टर में मैंने बहुत सारी चीज़ें कवर कराई हैं, मैंने खुद पढ़ाया है एक एक टॉपिक, तो आप उस पर भी जा करके उसको अगर आपको कोई भी टॉपिक समझ में नहीं आ रहा है तो आप उस पर जा सकते हैं। और अगर आपको कोई टॉपिक अलग से समझना है तो आप उसके लिए मुझे प्लीज़ कमेंट करें, मैं उसको अलग से आपको समझा दूंगी। तो जो आपका सब्सिडाइज प्रोसेसिंग इन खान पान मतलब प्रबंधों में की जाती है, वो जो सब्सिडाइज होती है, जिस पर सब्सिडाइज प्रोसेसिंग है, वो किसमें, एयर कैटरिंग में होती है। ऑप्शन नंबर टू यहाँ पर करेक्ट हो जाता है। आईडीडीएम के मरीज के आहार में कार्बोस को पूरी तरह से नहीं रोकना चाहिए, क्योंकि अच्छा आईडीडीएम क्या है आपका, इंसुलिन डिपेंडेंट डायबिटिक मेलाइसिस, मतलब जिसमें कि रोगी क्या है, इंसुलिन पे पूरी तरह डिपेंड होता है। यह कब्ज का कारण है या कीटोसिस का कारण है, संतुष्टि का अनुभव नहीं होता या पूरी ऊर्जा प्राप्त नहीं होती। अगर कार्बोस को पूरी तरह से एकदम रोक देंगे तो क्या होगा, शरीर को ऊर्जा कहाँ से मिलेगी, क्योंकि कार्बोहाइड्रेट से ही क्या होता है, ऊर्जा एनर्जी का सोर्स होता है। तो यह ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर यह करेक्ट हो जाता है। ठीक, नेक्स्ट है हमारा के खाने से कब्ज नहीं होता। क्या चीज़ है जिसको खाने से कब्ज नहीं होता? अस्वास्थ्यकर खाद्य, तले खाद्य, रेशे या परिष्कृत अनाज। तो क्या चीज़ हम खाएंगे तो हमें उससे कब्ज नहीं होगा। तो अगर हम रफेज का प्रयोग करते हैं, जो कि हमें किसमें, सब्जियों में या अनाज के छिलकों में हमें मिलता है, ठीक, जो वो रफेज जो है वो उससे क्या होता है, उससे कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम नहीं होती और यह हमारे गट के लिए बहुत ही है अच्छा होता है और इससे क्या होता है, हमारा गट हेल्दी होता है। एनकोलॉजी किस रोग का निदान व उपचार है? एनकोलॉजी तपेदिक का, वृक्क रोग का, कैंसर का या एड्स का। तो एनकोलॉजी जो ये शब्द है इससे कैंसर के रोग का निदान एवं उपचार होता है। ऑप्शन नंबर थ्री आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। ठीक, फिर बुजुर्गों के इलाज को कहते हैं क्रॉसिंग एज, परिपक्वता, जरा चिकित्सा या फूट टूट फूट। तो ये जो जरा वर्ड है वो क्या है, बुजुर्गों के इलाज के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। बिल्कुल आप रट लें, बहुत सारे एग्जाम्स में ये क्वेश्चन आया हुआ है कि बुजुर्गों के इलाज को क्या कहते हैं, जरा चिकित्सा कहते हैं। लीवर जीरोसिस के लिए प्रस्तावित आहार अधिक श्वेतसार और अधिक सोडियम, कम प्रोटीन तथा अधिक श्वेतसार, कम श्वेतसार और अधिक सोडियम, अधिक प्रोटीन और कम सोडियम। तो हमेशा आप जानें कि लीवर जीरोसिस के लिए सोडियम की मात्रा कम कर दी जाएगी और इसमें किसी में भी सोडियम सभी में अधिक दिया हुआ है, तो यहाँ पर अधिक प्रोटीन और कम सोडियम हो जाएगा लीवर जीरोसिस के लिए। ऑप्शन नंबर फोर हमारा क्या हो जाता है यहाँ पर करेक्ट हो जाता है। नेक्स्ट है टाइप टू डायबिटीज मेलेटस कहलाती है, मतलब प्रकार दो डायबिटिक मेलेटस कहलाती है। क्या कहलाती है? इंसुलिन आधारित डायबिटीज मेलेटस और गैर इंसुलिन आधारित डायबिटीज मेलेटस, कुपोषण संबंधी डायबिटीज मेलेटस और आपका गर्भावस्था में डायबिटीज मेलेटस। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर टू जो है गैर इंसुलिन आधारित डायबिटीज मलेटस, ठीक? तो ऑप्शन नंबर टू जो है वह करेक्ट हो जाता है। इंसुलिन का श्रावण होता है यकृत द्वारा, अग्नाशय द्वारा, जठर द्वारा या जीवा द्वारा। तो जो ये इंसुलिन नामक हार्मोन है इसका श्रावण कहाँ? अग्नाशय की बीटा ग्रंथियों में होता है। तो ऑप्शन नंबर टू जो है यह हमारा करेक्ट हो जाता है। और नेक्स्ट है हमारा रोगी के लिए आहार आयोजन करते समय निम्न में से किस पर ध्यान दिया जाता है? आहार की प्रकृति पर, रोगी के भोजन संबंधी आदतों पर, रोगी, रोग के कारण, रोग का कारण जानना, उपरोक्त सभी। तो रोगी को आहार आयोजन करते समय हमें इन सारी बातों का ध्यान रखना चाहिए। अगर हमने डाइट प्लान कर दी, अगर उसको वो खाना ही नहीं पसंद है, ठीक है, और उस तो फिर क्या हो जाएगा, वो आपके लिए बनाया हुआ वेस्ट हो सकता है। तो ये सारी चीज़ें, ये सारे तीनों फैक्टर ये इंपॉर्टेंट होते हैं। तो ऑप्शन नंबर फोर जो है या करेक्ट हो जाता है। N F H S four के डाटा के अनुसार पाँच वर्ष से कम आयु के प्रतिशत बच्चों में रक्ताल्पता है। आपका जो एन एफ एच एस है वो क्या है? वो है आपका नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे। चार के अनुसार इन्होंने पूछा है कि वह कितना है। तो यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर हो जाता है आपका तिरपन दशमलव एक, अट्ठावन दशमलव चार, पैंतीस दशमलव सात, दस दशमलव जीरो। तो ऑप्शन नंबर टू जो है यहाँ पर हमारा करेक्ट हो जाता है कि रोगियों को प्रोटीन युक्त आहार देने से मना किया जाता है। तो कौन सी बीमारी होती है जिसमें प्रोटीन प्रोटीन युक्त आहार देने से मना किया जाता है? तो जो आपकी गुर्दे की बीमारी है उसमें प्रोटीन युक्त आहार देने के लिए मना किया जाता है। अल्सर भी नहीं, मधुमेह भी नहीं, कब्ज भी नहीं। तो इसी के साथ हमारा आज का सेशन खत्म होता है। अगर पढ़ाया हुआ पसंद आए तो please comment, like, share and subscribe. Okay, bye.